ये कब
ये सचमुच में एक भारतीय होने के नाते मुझे आपसे जानना ही जानना है कि आप कह रहे हैं हिंदुत्व की बात कर रहे हैं, बहुत अच्छा, सारी पार्टियां करें धर्म की बात, कोई बात नहीं, लेकिन तब एक सीताराम येचुरी आ जाते हैं कहने के लिए कि हिंदू हिंसक है। क्यों नहीं दिग्विजय सिंह ने खंडन किया उनकी बात का? आज तक कुछ नहीं कहा है उन्होंने इस बात पर।
नहीं, उन्होंने कहा था हिंदुत्व उनके शब्दकोश में नहीं है, आप बताइएगा।
देखिए डॉक्टर साहब मैं बोल लूं, मुझसे पूछा,
नहीं, वो हिंदुत्व उनके शब्दकोश में नहीं है ऐसा कहा था। तो एक पूरक प्रश्न है आपके लिए सर।
हिंदुत्व हिंसक है, आप जजमेंट देने के लिए नहीं बैठे हैं यहां पर।
मुझे
मैं सवाल पूछ रही हूं, चलिए आप
क्वेश्चन रिलेटेड है। हाँ, मेरा सीधा सीधा सवाल है, बहुत एक मिनट शांति से सुन लो।
थोड़ा शांत रहे ताकि डिबेट ठीक हो सके।
लेफ्टिस्ट है ना, आपसे बात करूंगी, लेफ्ट, लेफ्ट का कैंडिडेट नहीं है यहां पर।
श्वेता जी, मैं सीधे सीधे इन सवाल पूछना चाहता हूं कि 2014 में माननीय नरेंद्र मोदी जी भारी बहुमत से आए थे और ऐसा लग रहा था पूरा देश भ्रष्टाचार में।
सवाल
सवाल मैं बताऊं तू तो जब पांच, पांच साल में अगर इतना विकास हो गया तो ये, ये सब क्यों हो रहा है?
बैकग्राउंड सब जानते हैं, क्यों हो रहा है बताइए, क्यों हो रहा है?
देखिए, दिग्विजय सिंह घबराए हुए हैं, दस साल का संन्यास बोल के गए थे, पंद्रह साल से गायब हैं।
वो पूछ रहे हैं साध्वी क्यों यहां से इस सीट से?
हमने साध्वी जी, देखिए श्वेता जी गंभीर सवाल है, साध्वी जी एक जीवित प्रमाण है दिग्विजय सिंह जी के षड्यंत्र का। दिग्विजय सिंह ने जो भगवा आतंकवाद की थ्योरी कन्वीनियंट कम्युनल डिवाइड की थोपी थी देश पर, उसका एक्सपोजर करने के लिए आई है।
एक मिनट, एक मिनट
जो हिंदू टेरर की बात इस धर्मनिरपेक्ष राज्य पर थोपी गई,
श्वेता जी, मैं कुछ बोलना चाहता
जी जरूर बोलिए।
उसको, उसको उद्घाटित करने के लिए उनको खड़ा किया है, उस विषय को खड़ा किया गया है।
हम्म, हालांकि ये बात प्रधानमंत्री, बीजेपी अध्यक्ष सब बोल चुके हैं, आप बताइए।
हूं, एक मिनट डॉक्टर साहब, एक मिनट। श्वेता जी, मैं ये पूछना चाहता हूं पूरे भोपाल वासियों से, देश की जनता से, कि जिसका संपर्क हो, जिसका संवाद हो, जिसकी उपलब्धियां हो, जिसकी सेवा हो, उसको चुनाव लड़ना चाहिए। प्रज्ञा भारती का क्या संबंध है भोपाल के लोगों से?
तो फिर बंटाधार जी क्यों लड़ रहे हैं? फिर बंटाधार जी क्यों लड़ रहे हैं?
क्या संपर्क है, क्या संवाद है,
जो बिजली खा गए,
उन्होंने तो
क्या किया भोपाल
सड़क
कहा कि हम
के लोगों
खा गए,
संकेतों की
के लिए उन्होंने?
तालाब खा गए, पानी खा गए,
राजनीति कर रहे हैं।
मैं कांग्रेस के प्रवक्ता से पूछना चाहता हूं कि, अ, हम ये मानते हैं कि, अ, कांग्रेस पार्टी जो है ना मुसलमानों की है ना, ना हिंदुओं की है।
मिस्टर बंटाधार।
अगर आप अपने आप को जब आप हिंदू बता रहे हैं तो ममता बनर्जी के राज में जय श्री राम बोलने पर लोगों को डांट पड़ती है और अरेस्ट कर लिया जाता है, इसका खंडन आप क्यों नहीं करते? इसका आप विरोध क्यों नहीं करते?
और मोदी के नारे लगाने पे आज एफआईआर हो गई।
देखिए श्वेता जी, सीताराम येचुरी क्या कह रहे हैं, ममता बनर्जी क्या कह रही हैं, इससे कांग्रेस का क्या संबंध है?
नहीं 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 नहीं, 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 इस बात को भटकाइए नहीं, नहीं, ये संबंध है। संबंध वो ये है कि सीताराम येचुरी दिग्विजय सिंह के मंच से कहे, उन्होंने मंच से कहा हिंदू हिंसक होते हैं।
एक चीज बताएं श्वेता जी, मुझे अगर एक मिनट दें तो पूरा स्पष्ट कर दूंगा मैं।
जी। और ज्योतिरादित्य सिंधिया जी से मैंने इंटरव्यू किया, मैं आपको बताती हूं, उन्होंने खंडन किया, उन्होंने कहा यह बहुत गलत बात है और नहीं कहना चाहिए।
उन्होंने, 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 मैं
दिग्विजय जी ने क्यों नहीं कहा?
और राहुल गांधी के खिलाफ लड़ रहे हैं वायनाड में, वायनाड में राहुल गांधी के खिलाफ भी लड़ रहे हैं।
कृपा करके मेरी बात तो सुन लें जब आपने प्रश्न पूछा है तो। मैं ये कह, डॉक्टर साहब मुझे बोलने दीजिए, उन्होंने मुझसे पूछा है।
उनको जवाब देने दीजिए, सवाल उनसे। जी,
मैं ये कह रहा हूं, सी-, सीताराम येचुरी ने Mahabharata और ramayan के युद्ध में जो सबसे बड़े युद्ध मानव के इतिहास में हुए हैं उसकी चर्चा की है।
आप सहमत हैं?
और उन्होंने हिंदुओं को आक्रामक नहीं कहा है।
नहीं कहा है उन्होंने, ये सब क्लियर कहा है, बाइट है उनके पास, सुना दीजिए।
कभी हिंदू ना तो आक्रामक हो सकता है, ना मैं कभी उनके बयान से सहमत
पूरी पूरी
नहीं नहीं क्लियर
हो
दुनिया ने सुना
कहा है।
सकता हूं।
उन्होंने क्या कहा।
मुकेश जी आप तो झूठ मत बोलिए, राहुल जी ने माफी मांगी आज सुप्रीम कोर्ट में झूठ बोलने
आप कहिए सहमत है या नहीं सहमत है?
बिल्कुल सहमत नहीं हूं, मैंने पहले कह
पे।
बस बस यही जानना है मुझे, बस यही पूछ रही थी मैं।
दिया।